केंद्र सरकार ने चालू रबी सीजन के लिए 1140 लाख टन गेहूं के घरेलू उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया है। बिजाई क्षेत्र एवं अब तक के मौसम को देखते हुए सरकार को यह लक्ष्य प्राप्त हो जाने का भरोसा है, लेकिन वास्तविक उत्पादन फरवरी मार्च के मौसम पर निर्भर करेगा। वही देखा जाए तो आंकड़ों के अनुसार इससे पहले फसल वर्ष 2022 से 23 में गेहूं का उत्पादन रिकॉर्ड 1105 लाख टन रहा, जबकि पिछले वर्ष 1070 लाख टन गेहूं का उत्पादन हुआ था। वही एक रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक इस बार अगर मौसम गेहूं की फसल के लिए अनुकूल रहता है तो गेहूं का उत्पादन 1020 से 1040 लाख टन तक हो सकता है। वही अगर मौसम गेहूं की फसल के अनुरूप नहीं होता यानी कि प्रतिकूल होता है तो गेहूं उत्पादन घटकर 950 तो 980 लाख टन हो सकता है। ऐसे में क्या गेहूं की कीमतों में आने वाले दिनों में तेजी देखने को मिलेगी? जानकारों का मानना है कि अगर गेहूं की फसल के लिए अगर आगे मौसम में बदलाव होता है और वो गेहूं की फसल के लिए प्रतिकूल होता है तो उत्पादन घट सकता है, जिससे आगे कीमतों में तेजी बन सकती है। फिलहाल गेहूं के भाव आगे कैसे रहेंगे ये आने वाले मौसम पर निर्भर करेंगे। Bureau report, market times TV.